अगेन welcome दोस्तों, CryptoFire के एक और नए फ्रेश वीडियो में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आप लोगों ने थंब पे देखा कि क्या ये eCash में लगा पैसा सब डूब जाएगा कि जीरो हो जाएगा, तो मैं आपका एक डाउट क्लियर कर देना चाहता हूँ, आपका पैसा जीरो तो बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि अगर ये आपने ऑल टाइम लो को भी टच करता है तो फिर भी मार्केट जो है जहाँ से स्टार्ट हुआ था वहाँ से एक हज़ार परसेंट ऊपर रहेगा, ऑल टाइम लो लगाएगा तब। तो इससे तो एक डाउट क्लियर हो गया कि आपका पैसा जीरो तो बिल्कुल नहीं होगा। और बहुत सारे यूट्यूब पे इतने वीडियो आ गए हैं कि आप एग्जिट कर लीजिए आपका पैसा डूब जाएगा, और कोई अलग ही रीज़न दिए जा रहे हैं कि सारा पैसा बिटकॉइन में जा रहा है इसलिए eCash का। भाई देखिए, अगर आपके पास नॉलेज ना हो तो गलत नॉलेज ना मार्केट में डालें, ओके। तो आप उन सब पे भरोसा भी नहीं कीजिए, आप थोड़ा अपनी एनालिसिस भी रखिए। देखिए किसी के बात पे आपको एंट्री एग्जिट करने में फिर आपका लॉस होगा और उसका सामने वाले का कुछ नहीं जाने वाला है, तो उन सब बातों से दूर रहें। करंट न्यूज़ ऑफिशियल साइट से ही रिलीज होगी। अब कोई कह देगा कि बिटकॉइन में सारा पैसा जा रहा है तो इसीलिए eCash का प्राइस डाउन हो रहा है, कोई कह रहा है डोजी में सब पैसा जाएगा तो इसलिए डाउन हो रहा है eCash का, ये कोई सटीक रीजन नहीं हुआ। देखिए मार्केट का नेचर है अप डाउन, कभी मार्केट लगातार दो दो सौ परसेंट तक ऊपर चला जाता है तो इसके पीछे क्या रीजन है, यानी कि सारा पैसा eCash में घुसा जा रहा है, अदर मार्केट से निकल के पैसा, ऐसा थोड़ी होता है। तो ये कोई सटीक रीजन नहीं है, ठीक है। अभी बिटकॉइन eCash का प्राइस लगातार डाउन में जा रहा है, ओके नो प्रॉब्लम। देखिए ये एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी है। मैं हमेशा आपको कहता था ना, एनर्जी के पैकेट की तरह आप जो अपने अमाउंट का जो छोटा छोटा पैकेट बनाइए, प्रत्येक गिरावट पे बाइंग की सोचिए, तब जब जो है मार्केट ऊपर जाएगा तो समझ आइए आपका प्राइस कितना स्पीड से इंक्रीज करेगा। तो चलिए आज इसके डेटा को देख लेते हैं, eCash में डेटा का क्या क्या अपडेट्स है। अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज्वाइन कर लीजिए। हाल फिलहाल ही मैंने डोजी कॉइन को सत्रह के लेवल पे दिया था और कल 21 का हाई लगाया, जिन्होंने बहुतों ने अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया और बहुतों ने एंट्री शायद नहीं ली थी तो इस वजह से वो छूट गए। तो अभी देख सकते हैं अभी मार्केट रैंक 47 और जो वॉच लिस्ट में तिहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस परसेंट ने इन्हें ऐड करके रखा है। तो सबसे पहले हम लोग इसका चार्ट देख लेंगे। देखिए चार्ट में दिख रहा है, साफ साफ चार्ट में दिख रहा है। पहले अगर मैं अभी वन मंथ का चार्ट इसका देख लूँ तो वन मंथ के चार्ट में साफ साफ यहाँ पता चल रहा है कि मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन है। देखिए यहाँ पर देखिए, ये हम लोग का एक सपोर्ट लेवल था, कल ये सपोर्ट लेवल भी टूटा है, तो इसलिए मार्केट थोड़ा डाउनवर्ड में रहेगा अभी। और देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दो हज़ार तेरह से लेके दो हज़ार बीस तक का रिकॉर्ड है अभी तक मार्केट नवंबर और दिसंबर के मंथ में इतना ज़्यादा पंप करता है जाके जो है किसी भी आप कॉइन में है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट के चांसेस है। इसीलिए मैं तो कहता हूँ अगर अभी आप कोई भी अल्ट कॉइन्स या कोई भी अल्ट टोकन्स या छोटे छोटे टोकन्स या किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप होल्ड कर लीजिए, क्योंकि देख रहे थे बिटकॉइन का प्राइस फाइव फिफ्टी लाख से घट के जो आ गया था ट्वेंटी फोर ट्वेंटी टू लाख के आसपास, आज फिर से बिटकॉइन ने अपने लेवल को टच कर लिया। इसीलिए देखिए मार्केट है, मार्केट में गिरावट ये मार्केट का नेचर है। तो आप अगर जो है अभी छोटे छोटे अल्ट कॉइन्स में एंट्री बनाते हैं तो समझ जाइए कि आपको आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। और नवंबर दिसंबर के महीने में दो हज़ार से लेकर 20 तक का रिकॉर्ड है कि नवंबर दिसंबर में मार्केट पंप किया ही किया है। तो समझ सकते हैं हम लोग पास्ट ग्राफ ही देख के कुछ भी कहते हैं। तो देखिए पास्ट ग्राफ के हिसाब से तो अभी बाइंग की अपॉर्चुनिटी है, तो आप बाइंग कर लीजिए, जितना अच्छा बाइंग कीजिएगा। और मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि सारे पैसे को एक साथ बिल्कुल नहीं लगाना। अगर आप सारे पैसे को एक साथ इन्वेस्ट करते हैं, अगर मार्केट और डाउन हुआ तो फिर आपके पास मनी ही नहीं बचेगा, तो आप इन्वेस्ट क्या कीजिएगा। तो चलिए इसके मेन डेटा को हम लोग देख लेते हैं eCash का। देखिए प्राइस प्राइस रेंज में थोड़ी सी गिरावट दिख रही है हम लोग को। eCash का प्राइस जो है अभी प्राइस भी गिरा है थोड़ा, और प्राइस चांसेस डेढ़ परसेंट डाउन चल रहा है और मार्केट ट्वेंटी फोर आवर्स का हाई और लो है। देखिए ट्रेडिंग वॉल्यूम जो है अभी देखिए अब मार्केट थोड़ा स्टेबल की तरह डाउन है, ज़्यादा डाउन नहीं होगा, एक परसेंट दो परसेंट इतना इसको हम लोग डाउन नहीं कहते हैं। ओके, तो देखिए ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी अब गिरावट नहीं है, मार्केट के चांसेस हैं। देखिए इंडिकेशन दे रहा है पंप होने के, लेकिन मार्केट पंप नहीं हो रहा है। इसके पीछे का मेन रीज़न है कि इसमें जो है इसमें वॉल्यूम की कमी है अभी। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इसमें वॉल्यूम भी वॉल्यूम भी ज़्यादा नहीं है, तो वॉल्यूम में भी ज़्यादा गिरावट नहीं दिख रही है आपको, तो कोई बात नहीं। फिर यहाँ से देखिए एक चीज़ आपको और ध्यान में रखना है कि यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट कैप जो है, इसका मार्केट कैप यानी कि जो प्राइस रेंज का मार्केट कैप है जो कि है zero point zero two eight nine five, और मार्केट अभी गिर के वन नाइन फोर सेवन पर आ गया। तो देखिए जब तक इस लेवल को टच नहीं करेगा तो फिर अप जाने के अभी चांसेस ज़्यादा आपको लंबा प्रॉफिट दिख नहीं सकता है। और मार्केट डोमिनेंस देखिए जीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट पर गया, मार्केट रैंक जो है फोर्टी सेवन पर है। और मार्केट कैप देखिए ओवरऑल मार्केट कैप जिससे वॉल्यूम पे डिपेंडेंट करता है और जो है ये इन्वेस्टमेंट इसमें कितना है उस पर डिपेंड करता है। तो देखिए मार्केट कैप में भी कोई खास गिरावट नहीं है, one point seven eight percent की ही गिरावट है। तो देखिए मार्केट जो इंडिकेशन दे रहा है कि पंप जाने के चांसेस हैं। तो यहाँ पे और ग्राफ देख सकते हैं, ये जो है लॉन्ग टर्म का ग्राफ है। और मैंने यहीं से आपको बताया था कि अगर मार्केट अपने ऑल टाइम लो को भी टच करता है तो फिर भी देखिए एक हज़ार परसेंट ये पंप में ही रहेगा। तो इससे पता है कि हमारा प्राइस जीरो तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो आपका एक डाउट क्लियर हो गया होगा। और दूसरा जो डाउट था कि सब कह रहे हैं कि भाई बिटकॉइन में सारा पैसा जा रहा है तो इसीलिए eCash down हो रहा है, हमने रेगुलर देखा है। तो ये कोई सटीक रीज़न नहीं हुआ, आप ऐसा रीज़न कुछ दे नहीं सकते, क्यों और कॉइन भी तो हैं, और कॉइन क्यों नहीं डाउन हो रहे हैं, तो ऐसा कोई सटीक रीज़न नहीं है। देखिए इसमें वॉल्यूम अभी आ नहीं रही है, इस वजह से जो है वॉल्यूम अगर इंक्रीज होगी तो समझ जाइए मार्केट के चांसेस है। तो चलिए हम लोग जो है इसका wazirx पे पहले ग्राफ देख लेते हैं। तो wazirx पर जैसे ही हम लोग आएंगे तो देखिए eCash का ग्राफ देखिए लगातार डाउन इस वर्ड में है। सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं इसका वॉल्यूम, देखिए वॉल्यूम अभी भी सेलिंग प्रेशर है। ये जब तक सेलिंग प्रेशर सबको लग रहा है कि बहुत सारा गलत न्यूज़ देख पा रहे हैं और वो एग्जिट मार रहे हैं, तो वो देखिए अपना लॉस करके जा रहे हैं, ओवरऑल होने वाला कुछ नहीं है। तो और सेकंड जो चांसेस है इसका देखिए यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं बाइंग भी अभी भी बाइंग की अपॉर्चुनिटी है और बाइंग बन रही है। तो जितना बाइंग बनेगा तो समझ जाइए अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। देखिए मार्केट लगातार डाउन वर्ड में है, तो देखिए ये जब तक मार्केट डाउन वर्ड में रहेगा तो देखिए आपको मैं कहता हूँ प्रत्येक गिरावट में इस जगह गिरावट आई एक एंट्री हमारी इस जगह बन रही थी, फिर गिरावट आई देखिए यहाँ पे सस्टेन करा एक एंट्री हमारी यहाँ बनती। अगर यहाँ भी हम लें अगर ट्वेंटी परसेंट पैसा लगाया होता तो फिर यहाँ पे फिर ट्वेंटी परसेंट का चांसेस था हमारे पास लगाने का। तो देखिए यही होता है जब मार्केट गिरावट में, अब जैसे मार्केट अगर यहाँ से देखिए इसके पीछे भी एक साइकोलॉजी और एक टेक्निकल एनालिसिस है। मार्केट के प्रत्येक गिरावट पर अगर बाइंग कर रहे हैं, अगर मार्केट यहाँ से पंप लेना स्टार्ट करता है तो देखिए ये जो गिरावट हुई यहाँ का प्रॉफिट आपका, फिर यहाँ से जो अगर फिर मार्केट यहाँ तक गया फिर यहाँ का प्रॉफिट आपका, तो ये देखिए ये दो गुना प्रॉफिट आपका यहीं पे हो गया, यहाँ तक पहुँचते हैं। और मार्केट जानते हैं जब अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है तो मार्केट के और ऊपर जाने के चांसेस रहते हैं। तो यही साइकोलॉजी और एनालिसिस रहता है, इसको एवरेजिंग फार्मूला कहते हैं हम लोग। तो ठीक है, आप अगर अभी चाह रहे हैं और एंट्री बना सकते हैं, इसमें आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे के जा सकता है। तो आपका दोस्तों डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आप भी eCash से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सिर्फ सब्सक्राइब करके और बेल आइकन एक घंटा ऐसे बना होगा उसको ऑल कर दें, ताकि जो हमारा सब नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो thank you, tata bye, take care, see you, meet to again next video.